Hello everyone, RutuRaJ 97 channel में आपका स्वागत है दोस्तों। और आज की व्लॉग में मैं बात करूंगा aux cable के ऊपर। ज़्यादातर लोगों के कंप्लेंट्स है दोस्तों कि आपका जो aux cable होता है, जो आप music सिस्टम में लगाते हो गाड़ी के, वो बार बार दिक्कत करने लगता है या फिर जल्दी से ख़राब होने लगता है। तो इसके मैं तीन रीजंस बताऊंगा जिसकी वजह से ये ख़राब होता है। तो पहले मैं बता दूं aux cable क्या होता है। ज़्यादातर गाड़ियों में आजकल जो ब्लूटूथ वगैरह होता है music सिस्टम में, वो गाड़ियों में दोस्तों आपको aux cable की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि आप ब्लूटूथ से आपका मोबाइल वहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन जो गाड़ियों में इनबिल्ट ब्लूटूथ नहीं होता, जैसे कि आप देख रहे हो मेरी जो डिज़ायर है इसका वी एक्स आई मॉडल है दोस्तों, सेकेंड जनरेशन की गाड़ी है, तो इसमें ब्लूटूथ वगैरह नहीं है। तो इधर आप देख सकते हैं इधर ऑक्स लिखा हुआ है, तो ये मैं अगर ऐसे ओपन करूँगा तो यहाँ पर मुझे aux cable लगाने के लिए प्रोविजन है। और यहाँ पर आप देखो तो दोस्तों यहाँ पर आप पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हैं। तो मैंने दोस्तों aux cable एक परचेस किया है, आप देखिए ये वाला है, देख सकते हैं ये सौ रुपये में आपको मार्केट में इजीली मिल जाता है और इनको वारंटी वगैरह नहीं होती। और ये देखिए दोस्तों, ये aux cable मैंने ऑलरेडी बॉक्स में से बाहर निकाल दिया है। इसमें 3.5 पॉइंट mm का पोर्ट होता है, दोनों साइड में ऐसे ही पोर्ट होते हैं, देखिए आप किस तरह से है। तो इस तरह से, तो एक जो है वो गाड़ी के जो music प्लेयर है उसमें जाएगा और एक जो है वो आपकी मोबाइल में लगेगा। और दोस्तों लंबाई भी अच्छी खासी है इसकी, आप देखिए। तो जब हम इस गाड़ी में इधर ये लगाएंगे तो दूसरी पोर्ट जो है वो जो गाड़ी में पीछे वाले सीट में जो बैठेगा वो भी मतलब सॉन्ग लगा सकता है। तो लंबी खासी है, क्योंकि ज़्यादातर जो होते हैं हमने देखा है तो छोटी सी होती है, तो ऐसा नहीं है। तो ये तो हो गया कुछ इन्फो इसके बारे में। तो अब बेसिकली बात करेंगे कि डैमेज क्यों होता है। तो दोस्तों तीन रीजंस मैं बताऊंगा जिसकी वजह से जो aux cable है ज़्यादातर लोगों के वो ख़राब होते हैं। पहला तो ये है कि ये दोस्तों आपको मार्केट में सौ रुपये में वगैरह मिल जाते हैं, तो आपको पता ही होगा ऐसे प्रोडक्ट्स में कुछ वारंटी वगैरह नहीं होती, कभी भी ख़राब हो सकते हैं। तो एक ये बात है, क्योंकि ये आपके ऊपर नहीं है, क्योंकि कब ख़राब हो आप कह नहीं सकते। कुछ होते हैं जो साल भर भी चल जाते हैं, दो तीन महीने में भी ख़राब होता है, तो ये आप कुछ नहीं कर सकते। बाद में अगले जो दो पॉइंट्स है वो दोस्तों आपकी गलती होती है ज़्यादातर, जिसकी वजह से ख़राब होते हैं। सेकेंड पॉइंट ये है दोस्तों कि जब आप ये ऐसे लगाते हो और दूसरा जो पोर्ट होता है वो आप मोबाइल में लगाते हो। अभी दोस्तों मैं मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो मोबाइल पर आपको प्ले करके नहीं दिखा सकता। तो मानिए कि ये पोर्ट आप ये अभी गाड़ी में लग गया और ये आप जब मोबाइल में लगाते हो तो आप लोग क्या करते हो दोस्तों, ज़्यादातर लोगों को मैंने नोट किया है वो क्या करते हैं, एक बार ये मोबाइल में कनेक्ट किया दोस्तों तो इस तरह से फोल्ड करके रखते हैं। अभी मैं ज़्यादा फोल्ड करके नहीं दिखाऊंगा दोस्तों क्योंकि मेरा ये नया ही है, तो एक साल तो एटलीस्ट आना चाहिए। तो ये दोस्तों ज़्यादातर जब आप ऐसे फोल्ड करके रखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फ्लेक्सिबल है, फिर भी यहाँ पर ज़्यादा बेंडिंग होती है, तो इसकी वजह से ये डैमेज हो सकता है। तो लोग क्या करते हैं दोस्तों, मोबाइल को ये पोर्ट कनेक्ट करते हैं और इस तरह से हाथ में पकड़ के बैठते हैं, तो ये जो है वो ज़्यादा बेंड होता है। तो आपको ऐसे नहीं रखना है। जब आप ये मोबाइल को कनेक्ट करो, आप देखिए इधर से आप कितना भी इस तरह से फोल्ड रख सकते हो, लेकिन जब आप मोबाइल हाथ में पकड़ोगे या फिर आप इधर भी रख सकते हो मोबाइल, तो ये जो पार्ट है एटलीस्ट ये जो जॉइंट है इधर तो थोड़ा सा तो सीधा रहना चाहिए, बाद में आप किधर भी फोल्ड करो कोई दिक्कत नहीं। तो कुछ लोग ये करते हैं।
और दूसरी गलती मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, अभी आप जब भी गाड़ी में ट्रैवल करते हैं और जब आपको music लगाना है उसी टाइम आपको दोस्तों ये गाड़ी में लगाना है, वरना आप ये बाद में निकाल कर रख सकते हैं। मतलब मैं अभी गाड़ी में जा रहा हूँ तो अभी मुझे लगाने की ज़रूरत है तभी मैं लगाऊंगा, और जब मैं गाड़ी से बाहर उतरूंगा तो मैं ये ईजिली दोस्तों देखिए कितना टाइम लगता है आपको, एक से दो सेकंड लगेंगे। आपको इस तरह से फोल्ड करके इधर ही रखना है और जब नेक्स्ट टाइम आप लगाओगे तो डायरेक्टली आप इधर लगाओगे और ये मोड होता है, आप इधर देख सकते हैं, इधर डायरेक्टली आप रेडियो, डिस्क, यूएसबी और ये aux cable सेट करोगे, ये पोर्ट आप गाड़ी में लगाओगे और ये पोर्ट आप जब मोबाइल को लगाओगे, मोबाइल पर music ऑन करोगे तो डायरेक्टली दोस्तों ऑन होता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि कुछ लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये ऐसे ही कनेक्टेड ही रहता है गाड़ी में, तो ऐसा आपको नहीं करना है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जब आप गाड़ी में कहीं जा रहे हो और जब आपको लगाना है तभी आपको ये कनेक्ट करके रखना है, आपको ऐसा ही नहीं रखना है। अगर आप ऐसे ही रखोगे और 24 घंटे मतलब जब से लाया है तब से आपने ऐसे ही कनेक्ट करके रखा है, क्योंकि आप ये तो पोर्ट नहीं निकाल रहे हो, आप यही वाला जब मोबाइल में चाहिए तब लगा रहे हो, तो क्या होगा दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें कई बार ऐसा इस पर वेट आने से ऐसे बेंडिंग हो जाएगी और यहाँ से दोस्तों वो लूज हो जाएगा। तो आपको क्या लगेगा दोस्तों, यहाँ से तो कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो हम थोड़ा सा घुमा के वगैरह देखेंगे, तो आप ऐसा टर्न करोगे तो नेक्स्ट टाइम दोस्तों यहाँ से बेंडिंग हो जाएगी, तो कुछ फ़ायदा नहीं, ये डैमेज हो जाएगा। और ऐसा होने से प्रॉब्लम ये आता है दोस्तों कि एक तो ये लूज कनेक्शन होता है, मतलब कई बार आप जब सॉन्ग प्ले करते हो तो ठीक से इसका music आपको गाड़ी में सुनाई नहीं देता, कई बार आपको बहुत बार ऐसा स्क्रॉल करना पड़ता है, सेट करना पड़ता है, और कहीं भी स्पीड ब्रेकर आ गया, रफ रोड है तो फिर से ये ऐसा ही हो जाएगा। तो दोस्तों ये तीन बातें हैं। पहला जो वारंटी के बारे में मैंने बताया तो सौ रुपये का प्रोडक्ट है दोस्तों, तो वारंटी वगैरह कुछ नहीं मिलेगी, तो ये आपके हाथ में नहीं है। लेकिन दोस्तों जो सेकंड और थर्ड पॉइंट जो मैंने बताया वो आप ध्यान में रख सकते हैं। मतलब सेकंड पॉइंट जो बताया कि आपको इस तरह से पूरा इधर से फोल्ड नहीं करना है, ये आप ध्यान में रख सकते हैं। और दूसरा पॉइंट दोस्तों, आपको गाड़ी में कंटिन्यूस से लगा के नहीं रखना है, जब आप music लगाओगे तभी आपको ये रखना है। तो ये बात थी दोस्तों। तो आशा करता हूँ कि आपको व्लॉग समझ में आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो आप लाइक भी मार सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं और मेरा चैनल दोस्तों सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं इस चैनल पर ऑटोमोटिव कंटेंट बनाता हूँ जिसमें मैं कार्स और हैवी व्हीकल्स पे भी व्लॉग्स बनाता हूँ और नई जो गाड़ी आते हैं उनके मैं हिंदी में आपको रिव्यूज भी देता हूँ। So thank you for watching and stay tune. अगला वीडियो जरूर आएगा जल्दी।